हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका Chhavi kitchen में। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ सर्दी, जुकाम, खांसी, गले के दर्द और जोड़ों के दर्द का घरेलू नुस्खा। तो चलिए देख लेते हैं। एक बर्तन ले लेंगे और एक गिलास दूध लेंगे और बर्तन में डाल लेंगे। अब गैस ऑन करेंगे और गैस का फ्लेम अभी हाई रखेंगे और आधा छोटी चम्मच हल्दी डालेंगे। एक गिलास दूध के लिए आधा छोटी चम्मच हल्दी सफिशिएंट है। और दूध में अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से हिला करके। हल्दी हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, ये आप सभी को पता है। लेकिन इसमें हम आधा इंच अदरक और तीन काली मिर्च मिला देंगे तो ये और ज़्यादा फ़ायदेमंद हो जाएगा। कूट करके डाल देंगे। अदरक, काली मिर्च सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अब दूध में उबाल आने देंगे। दूध में उबाल आ गया है, आप देख सकते हैं। गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे और दो से तीन मिनट और पका लेंगे ताकि हल्दी का कच्चापन दूर हो जाए और अदरक, काली मिर्च डाले हैं उसका भी फ्लेवर दूध में आ जाए। ये haldi wala dudh आप बड़े बच्चे सभी को दे सकते हैं। बच्चों को कितना देना है मैं आगे बताऊंगी। लगभग दो से तीन मिनट हो गया। अब गैस ऑफ कर देंगे और यहाँ मैं एक से डेढ़ चम्मच गुड़ डाल रही हूँ। गुड़ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं और गुड़ को बारीक तोड़ ली हूँ। दूध गर्म है तो गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। इस तरह से चम्मच से हिला लीजिए तो गुड़ अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और एक बात का ध्यान रखिएगा, गैस ऑफ करने के बाद ही गुड़ डालिएगा तो दूध नहीं फटेगा। गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है, आप देख सकते हैं। अब एक ग्लास लेंगे और स्टेनर लेंगे और छान लेंगे दूध को। haldi wala dudh बनके तैयार हो गया। इसे आप सर्दी जुकाम, खांसी, गले का दर्द, जोड़ों का दर्द या बॉडी पेन में ले सकते हैं। बहुत ही फ़ायदेमंद नुस्खा है। या जब कभी चोट लग जाता है, मोच आ जाती है, तभी ये haldi wala dudh ले सकते हैं। उसमें भी बहुत आराम मिलता है। इसे बच्चों को आप आधा गिलास या जितना पी सकते हैं उतना दे सकते हैं। गुड़ डालने से इसका टेस्ट भी अच्छा हो जाता है, कड़वी नहीं लगती है। ये haldi wala dudh तैयार हो गया। इसे गरम-गरम चाय जैसा पीजिए तो ज़्यादा आराम मिलता है। इसे आप सुबह नाश्ता के बाद ले सकते हैं और रात को सोते समय ले सकते हैं। ये नुस्खा ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा ये नुस्खा आपको कैसा लगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।